तो वाट इस अफ एबरीवडी शश्री आकाल प्रणाम और सलाम एड़ इस यर बॉइ विशु दूबे एक महिने से हमने अपने चैनल पर वीडियो नहीं डाली थी क्योंकि हमारे मिक्टर में एकजाम चल रहे थे और साथी साथ कंपनी में बहुत ज्यादा वर्कलोड बढ़ चुका था लेकिन आज से सारी वीडियो प्रॉपर वे में आएंगे रेगुलर तरीके से आएंगे तो को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथी साथ इस वीडियो को लाइक कर लीजिए तो जनाब आपके लिए पहले खुसकबर ये है कि जो एजसेल टैग बी के रेजिस्ट्रेशन है वो फिर से स्टार्ट हो चुके हैं नीचे आपको डिस्रिप्शन में लिंक मिल जाए कि उस कुछ इस प्रकार का इंटरफेश मिलना सुरू हो जाएगा जाकि अपना फॉर्म फिलप के जिए अपने दोस्तों को बताई कि भीया एजसेल टैग बी के रेजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं तो जनाब आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको एजसेल कि एक साल बात पता चल वहीं होंगे लेकिन फर्क सिर्फ यह होगा कि आपके पास अब टाइम नहीं होगा आपके पास कम टाइम होगा तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो जनाब एक चीज आप अपने दिमाग में बैठा लो कि जो कॉलेज की रैंकिंग है वो करता है तो जनाब आपने बहुत सारे लोगों से यह सुना होगा कि बीसी एक प्रोफेशनल कोर्स है और बीसी सिर्फ एक जनरल कोर्स है इन फैक्ट मैंने भी अपने टाइम पर यही सुना था कि भाहिया मुझे टेख बीक करना चाहिए या फर बीसी तो मुझे बहुत सारे लोगों नहीं यह सजेशन दिया था कि BCA कर लो BCA कर लो यह professional course है professional का मतलब होता क्या है? professional का मतलब सिर्फ यह होता है कि उस particular course के अंदर आपको सिर्फ एक industrial knowledge दी जाएगी जबकि BAC एक normal subject है उसमें आपको industrial related knowledge नहीं दी जाएगी लेकिन जनाब जो BAC हम BIT से करने वाले हैं वो एक normal BAC नहीं है वो बिलकुल अलग BAC है यह सिर्फ एक 4 semester वाली BAC degree course है जिसमें हमें एक young IT professional बनाया जाता है जिसमें हमें industrial knowledge भी दी जाएगी हमें उन चीजों के बारे में बताया जाएगा जो technology demand में होगी हमें logical philosophy के बारे में बताया जाएगा और बहुत सारी चीजों के बारे में भी बताया जाएगा इसलिए आपका यह मानना बिलकुल गलत है कि जो BAC हम BIT से करने वाले हैं उसमें केवल सिर्फ हमें normal knowledge दी जाएगी तो जनाब BAC में आपको वो उस technology के बारे में बताएंगे जो technology demand में होगी आपको logical philosophy के बारे में बताएंगे मतलब आपका जो base है वो पिलकुल clear कर देंगे ताकि जब आप higher education हो तो आपको दिक्कत ना हो वहीं अगर हम बात करें BCA के तो यहां पर आपको थोड़ा सा programming के साथ management की और भी लाया जाता है आपको management की चीजें भी सिखाई जाती है जैसे principle of management, principle of marketing, etc, etc अगर हम बात करें जनाब BCA और BAC में क्या आंतर है वो है सिर्फ एक course structure का जनाब जो हमारी BCA है वो 4 साल की degree course है और जो BCA है वो 3 साल की degree course है दोस्तो अब बात करते हैं कि हमें BCA करनी चाहिए या फिर BCA करना चाहिए दोस्तो जो हमारी 5 लोगों की team है उनमें से 4 लोगों ने कहा है कि आप BCA from bits कीजिए और जो मेरा खुद का अकेले का opinion है वो है कि आप BCA कीजिए या फिर BCA कीजिए लेकिन जो भी कीजिए उसमें से अच्छे से knowledge gain कीजिए क्योंकि वही जाके आपको कल को अच्छा package दिलवाईगी तब तक के लिए See ya, have a good day, don't fear, Vishu is here So, what is up everybody, how are you guys, hope you are doing well Guys, first of all, forgive us due to our midterm exam and heavy workload, we are unable to make video So, please forgive our team Guys, today we are going to talk about which one is best between BCA from bits and BCA from Shastra University And from the opinion of myself and also my teammates, what should you do So guys, first of all, I will give you a good news that the registration window of HCL TechBee is open now You will get the link in description box, click on the link and you will get this type of the interface Guys, keep this thing in your mind, the NIRF ranking of the college does not matter in the job sector Although, the NIRF ranking of bits is 15 and the NIRF ranking of Shastra is 40 Now, if we say what is the difference between B.Sc Design and Computing and BCA There is only one difference between BCA and B.Sc that is course structure and nothing B.Sc is 4-year degree course and B.Sc is 3-year degree course B.Sc is a professional course and B.Sc is general course What mean by professional, it means industrial knowledge and general means normal and nothing Guys, B.Sc you are going to do from bits is not like a normal B.Sc This B.Sc is quite different In this degree course, you are going to do your graduation in design and computing And this is an 8 semester program Where there, they will prepare you a young IT professional In B.Sc they will teach you about technology that will be in demand, logic, philosophy, etc In BCA, they will teach you about principle of management, principle of marketing and human resources and management Now, if we talk about what should you do from the my opinion So guys, we have 5 team members, 4 of them will recommend you to do B.Sc from bits And I will recommend you to pursue BCA Next video will be in very detail So, subscribe our channel and share with your friends So guys, if you have any problem related to your class, so please message me on Instagram Till then, see ya, have a good day, take care, wish you in peace I will subscribe to my channel on Instagram Bye meaning Bye Bye ! Bye